Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव और उसके आगे। ये अपना ब्रेन टीचर है, chapter 11 perimeter and area. Okay, और इसके पहले के जो क्वेश्चंस हैं वो सब हम लोग सॉल्व कर चुके थे पिछले वीडियोज़ में। वो सब वीडियोज़ का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या तो फिर आया बटन को आप क्लिक कीजिए, वहाँ से भी आपको लिंक मिलेगा। आइए हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं और समझते हैं क्या कहा गया है और फिर कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे। तो क्या कहता है देखिए, इन द फिगर, ये फिगर दिया हुआ है। ओके, हम यहाँ पे फिगर का नेमिंग भी कर सकते हैं। आ, ये फिगर है eleven point eleven point two three. Okay, ये नेम दिया हुआ है। चलिए फिगर का नेम दे दिए। In the figure 11.23 P Q parallel है। ये जो लाइन आप देख रहे हैं ना, ये डबल लाइन, ओके, इसका मतलब होता है पैरेलल। हाँ, ये है आपका पैरेलल। तो पैरेलल मतलब कहने का मतलब वैसे लाइन्स हैं जो एक दूसरे को कभी इंटरसेक्ट नहीं करते हैं। आप उसको आगे बढ़ाइए वो कहीं इंटरसेक्ट नहीं करेगा। तो पी क्यू किसका पैरेलल है? एस आर का। ये देखिए पी क्यू और ये एस आर पैरेलल है। फिर आपका है एस पी परपेंडिकुलर है पी क्यू। एस पी, आप इस तरह का जो लाइन देख रहे हैं ये है ना, ये जो सिंबल है इसका मतलब होता है परपेंडिकुलर। तो परपेंडिकुलर होने का मतलब है कि उसके बीच का एंगल 90 डिग्री है। कितना एंगल है? 90 डिग्री है। तो आप देख लीजिए एस पी परपेंडिकुलर है पी क्यू। तो एस पी कहाँ है? ये देखिए एस पी है और ये क्या है? पी क्यू है। तो इसके बीच में कितना डिग्री का एंगल बन रहा है? 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। ओके, ये हम लोग ध्यान रख लेंगे। फिर आगे कहता है पी क्यू 60 सेंटीमीटर। ये देखिए पी क्यू दिया हुआ है 60 सेंटीमीटर, एस आर 36, एस आर 36 दिया हुआ है और क्यू आर कितना है ना, क्यू आर दे रखा है हम लोग को 25 सेंटीमीटर। फिर कहता है find the area of the quadrilaterals P Q R S. Okay, तो ये जो क्वाड्रिलेटरल है इसका हमको क्या निकालना है? एरिया निकालना है। आइए हम लोग क्या करेंगे ना, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेते हैं। In the given figure draw P R T perpendicular P Q. जैसे ये परपेंडिकुलर है उसी तरह से हम यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेते हैं और इसका हम नाम दे देते हैं कुछ भी, जैसे हम लोग नेम दे देते हैं यहाँ पे टी। ओके, हम लोग इसका नाम दे देते हैं टी। चलिए ये हो गया आर टी। तो हम यहाँ लिखेंगे क्या, draw R T perpendicular to P Q, यानी कि ये 90 डिग्री का एंगल यहाँ पे बनता हुआ हमने एक लाइन ड्रॉ कर लिया है। ओके, अब आप गौर कीजिए, यहाँ से ये जब परपेंडिकुलर हो गया है तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो एस आर है और ये जो पी टी है ये आपका इक्वल होगा। क्या मैंने बोला कि ये जो एस आर है, एस आर और ये पी टी इक्वल हो जाएगा। क्यों इक्वल हो जाएगा? क्योंकि आप देखिए ये आपका एक रेक्टेंगल बन गया है। ओके, इसमें यह भी आपका पैरेलल है, तो यह रेक्टेंगल बन चुका है, इसलिए पी टी आपका एस आर का इक्वल हो चुका है। तो इसका मतलब हो गया पी टी कितना हो गया हमारे पास 36। तो अगर हमको टी क्यू निकालना है, ये लेंथ अगर निकालना है टी क्यू, तो टी क्यू हम कैसे निकालेंगे, हम लिखेंगे पी क्यू, ये पूरा पी क्यू और इसमें एस आर माइनस कर देंगे। एस आर मतलब ये हो गया मेरा पी टी, हम माइनस कर देंगे। ओके, तो हम देखिए देख पा रहे हैं क्या पी क्यू कितना हमारे पास 60 सेंटीमीटर है और यहाँ पर हम पी टी माइनस कर रहे हैं और पी टी किसके बराबर है, पी टी हमारा एस आर के बराबर है। तो एस आर कितना है 36, तो 36 यहाँ पे आप माइनस कर लीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा, आप देख लीजिए यहाँ से आपको 24 सेंटीमीटर मिल रहा है। ओके, ये तो समझ में आ गई हम लोग को बात। आगे हमको क्या करना है ना, ये जो आ, हम देख पा रहे हैं ट्रायंगल जो मेरा बन रहा है, ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। कौन, R T Q. Okay, R T Q आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। तो हम लिखेंगे in triangle R T Q. Okay, R T Q में हम लिखेंगे एंगल आर टी क्यू कितना है हमारे पास 90 डिग्री है। तो यहाँ पे हम पाइथागोरस पर थ्योरम लगाएंगे। ओके, पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है कि अगर कोई राइट एंगल ट्रायंगल है, ओके, राइट एंगल ट्रायंगल है और अगर इसमें से आ, ये आ, हमको अगर वैल्यू पता है, है ना, दो साइड का, तो तीसरा साइड का वैल्यू हम निकाल सकते हैं। जैसे आप हम ये कह लें कि ये मेरा जो है सबसे लॉन्गेस्ट साइड है, इसको हम हाइपोटेनियस कह लें और ये P या तो फिर ये B कह लें। ओके, इसके बीच जो रिलेशन होता है H square is equal to P square plus B square. Okay, ये रिलेशन होता है पाइथागोरस थ्योरम, है ना। तो यहाँ पे हम वही थ्योरम को अप्लाई करेंगे। तो हम क्या निकालेंगे, यहाँ से आर टी निकालेंगे। तो हमको आर टी निकालना हो, ओके, तो हम क्या करेंगे ना, रूट ओवर, है ना, रूट ओवर ये जो मेरा हाइपोटेनियस है, okay, hypotenuse that is R Q का स्क्वायर माइनस हो जाएगा ये हमारे पास टी क्यू का स्क्वायर। ओके, टी क्यू का स्क्वायर। तो आप देखिए हमारे पास वैल्यू पता है, आर क्यू का वैल्यू कितना है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर कर लेंगे हम लोग। ओके, और ये टी क्यू का वैल्यू हमको पता है, हम लोग निकाल चुके हैं ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर का भी हम स्क्वायर कर लेंगे और इसका रूट ओवर करेंगे। अब ध्यान दीजिए कि ये क्या होगा, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर होता है सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव और ये ट्वेंटी फोर का स्क्वायर होता है five hundred and seventy six. Okay, तो हम यहाँ पे पुट कर लेंगे five hundred and seventy six. Okay, root over रहेगा। अब ध्यान दीजिए कि हम इसको माइनस कर लें, तो माइनस करने पर हमको क्या मिल जाता है, ये हमको मिल जाता है फोर्टी नाइन। ओके, अब चेक कीजिए हमको मिलेगा फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन का रूट ओवर हो गया। अब फोर्टी नाइन का जब हम लोग रूट निकालेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा सेवन। ओके, और ये सेंटीमीटर में है तो हमारा क्या हो गया, ये सेवन सेंटीमीटर। हमको क्या निकल के आ गया, आर टी निकल के आ गया।
अब हम लोग यहाँ पे लिखेंगे now area of quadrilateral P Q R S. Okay, तो ये जो क्वाड्रिलेटरल हम लोग देख पा रहे हैं ये कैसा है, ट्राइपीजियम है। ओके, ट्राइपीजियम शेप का है। ट्राइपीजियम किसको कहते हैं, जिसमें दो साइड पैरेलल हो और जो रेस्ट दोनों साइड है वो हमारा अनपैरेलल हो। ओके, तो इसका एरिया का क्या फॉर्मूला होता है, half into height sum of distance between the parallel sides and sum of the parallel side, दोनों पैरेलल साइड का सम। तो आइए हम यहाँ पे लिखेंगे इसका एरिया हाफ, ओके, और ये दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है देख लीजिए, आर टी है ना, दोनों के बीच का डिस्टेंस आर टी है, into sum of parallel side. तो सम पहला साइड क्या है, एस आर, ओके, और दूसरा साइड क्या है हमारे पास, पी क्यू। ओके, तो हम इसका वैल्यू पुट करेंगे। आइए, तो हाफ हो गया हमारे पास, ये देखिए, और आर टी का वैल्यू हम कितना निकालें, सेवन, और ये बता दीजिए एस आर कितना है, थर्टी सिक्स, और ये पी क्यू कितना है, सिक्सटी। चलिए हम इसको आगे बढ़ा लें, तो ये हमारे पास हाफ और ये देखिए सेवन रहेगा ही रहेगा, दोनों को ऐड कर लेंगे तो ये नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। हम टू से इसको कैंसिल कर लेते हैं तो ये हमको फोर्टी एट मिल जाता है। अब फोर्टी एट और सेवन को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो that is seven eight seven जा कितना हो गया ना, एट सेवन जा हो गया फिफ्टी सिक्स का हम लोग यहाँ सिक्स रख दे। ओके, और ये सेवन फोर जा थर्टी, ट्वेंटी एट हो गया, और इधर फाइव आप ऐड कर लीजिए दैट इज थर्टी थ्री। तो आप यहाँ पे लिखेंगे three hundred and thirty three. Okay, three hundred and thirty six, ये क्या आ गया अपना सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया आ गया। ध्यान दीजिए आंसर में अपना दे रखा है मीटर स्क्वायर, जो कि गलत है। ओके, क्योंकि यहाँ पे सारे जो दिए हुए लेंथ वो सेंटीमीटर में दिए हुए हैं, तो अपना आंसर भी सेंटीमीटर में ही आएगा। नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास क्या है देखिए, there is a circular pond and footpath runs along its boundary. Okay, boundary से होते हुए एक फुटपाथ रन करता है उसके चारों तरफ। क्या है, सर्कुलर पॉन्ड है। A man walks around it exactly once keeping close to the edge. Okay, एक आदमी है जो पॉन्ड के चारों तरफ ना राउंड लगाता है और वो जो पॉन्ड है उसके बाउंड्री है ना से क्लोज है ना, क्लोज होकर के राउंड लगाता है। फिर कहता है if his steps is forty four centimetre long and he takes exactly six hundred steps to go around the pond, what is the radius of the pond, है ना। तो आइए हम यहाँ पे एक पॉन्ड बना लेते हैं, रफ है ना, सर्कुलर पॉन्ड बना लेते हैं। तो ये मैं एक रफ फिगर बना लिया हूँ पॉन्ड का। अगर आप फिगर बनाते हैं एग्जाम में तो आप पेंसिल का यूज़ कीजिए। ओके, अब देखिए ये हमारे पास ये पॉन्ड का रेडियस हो गया, ठीक है, ये पॉन्ड का रेडियस हो गया। हमको ये रेडियस निकालना है, ये मेरा टारगेट है। अब देखिए हमको क्या कहा गया, जो मेन है वो क्लोज रन करता है। ये देखिए ये जो है ना इस बाउंड्री के क्लोज वॉकिंग कर रहा है। ओके, इस बाउंड्री के क्लोज वॉकिंग कर रहा है और कितना स्टेप्स लेता है, 600 स्टेप्स ले रहा है। ओके, और उसका एक स्टेप का क्या लेंथ है, 44 सेंटीमीटर। तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका बाउंड्री लेंथ आ जाएगा, दैट इज सरकमफ्रेंस आ जाएगा। और सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला निकाल के हम यहाँ पे इसका रेडियस निकाल सकते हैं। ओके, हम लोग नोट करेंगे length of, uh, each step that is 44 centimetre, number of steps is equal to, uh, 600। Okay, therefore circumference of pond. Okay, तो सरकमफ्रेंस पॉन्ड का कैसे निकलेगा, ये हम मल्टीप्लाई कर देंगे कितना स्टेप्स हो रहा है। तो ये हो गया 600 स्टेप्स और एक स्टेप का वैल्यू है 44 सेंटीमीटर। तो इसको हम मल्टीप्लाई कर लें तो मल्टीप्लाई करने से क्या मिल जाएगा हमको, सिक्स फोर जा क्या हो गया ना 24, फिर आता है सिक्स फोर जा twenty four plus two that is twenty six. तो ये हो गया हमारे पास 264 और ये दो जीरो आ जाएगा। ओके, तो इतना क्या आ गया ना सेंटीमीटर क्या आ गया, ये आ गया सरकमफ्रेंस हो गया पॉन्ड का। अब सरकमफ्रेंस का क्या फॉर्मूला होता है, टू पाई आर। ओके, चलिए हम आगे बढ़ लेते हैं। तो यहाँ से हम 2 और पाई का वैल्यू रखते हैं ट्वेंटी टू बाई सेवन और ये हमारे पास रेडियस। ओके, चलिए ये हो गया हमारे पास two hundred and sixty four, आ, two hundred and sixty four, ये दो, दो जीरो। फिर आगे बढ़ लीजिए, हमको आर चाहिए तो आर ये हो गया 26400 और ये 7 अपना मल्टीपल में जाएगा राइट साइड, और ये 22 मेरा डिवाइड में आएगा और 2 भी मेरा डिवाइड में आएगा। हम कैंसिल आउट कर लेते हैं यहाँ पर। ओके, तो हम लोग कैंसिल कर लें, 22 से कैंसिल हो रहा है तो 22 का टेबल 1 टाइम पढ़ लिया तो 22 आ गया, यहाँ पे बच गया क्या 4। ओके, तो 4 और ये 4 44, 22 का टेबल 2 टाइम्स पढ़ लीजिए तो 44 और ये दो जीरो, दो जीरो यहाँ पे आ जाएंगे। तो 1200 हो गए हैं, 1200 और फिर 2 से ये कैंसिल हो रहा है दैट इज 600। ओके, तो आप 600 और ये 7 को मल्टीप्लाई कीजिए, आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे आपको मिल रहा है सिक्स सेवन जा फोर्टी टू और ये दो जीरो आ जाएंगे। तो इतना क्या हो गया ना सेंटीमीटर। ओके, इतना सेंटीमीटर क्या आ गया रेडियस। और अगर इसको हम चाहें मीटर में ले जाने के लिए तो हम लोग क्या करेंगे, आ, मीटर में जाने के लिए हम लोग को 100 से डिवाइड करना पड़ेगा, हम मीटर में पहुंच जाएंगे। तो ये हमारे पास क्या हो जाता है 42, आ, metre. Okay, radius of the pond. So आज की वीडियो में बस दो ही क्वेश्चंस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चंस को हम लोग अगले वीडियोज में सॉल्व करेंगे। So I hope this video will helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.